Good morning dear, कैसे हो आप सब? आज है दिन बुधवार और सुबह के बज रहे हैं आठ आठ या आठ दस हो रहा होगा। मैं लगभग आपसे रोज़ इसी समय में मिलती हूँ। तो आज मैं बनाने जा रही हूँ करेली का भरवा। आप लोगों में से सभी लोग जानते होंगे, लेकिन मैं, मुझे शेयर करना पसंद आया, इसलिए मैं शेयर कर रही हूँ। तो यहाँ पर मैं थोड़ा सा करेली को स्टीम करूँगी और इसके पहले मैंने करेली के छिलके को उतार कर उसमें नमक मिलाकर रख दिया था। उसके बाद मैं नहाने चली गई थी। तो स्टीम करने के लिए मेरे पास जाली वाला बर्तन नहीं है तो ये जो दूध ढकने वाला है उसी में मैं डाल कर स्टीम करूँगी। तो उस कढ़ाई में मैंने उसको देखा तो उसमें एडजस्ट नहीं हुआ तो फिर दूसरे कढ़ाई में मैंने पानी दे दिया है। पानी बॉयल हो जाएगा, उसमें मैंने दूध का ढक्कन रख दिया है और उस पर मैं ये करेली रख दूँगी और ये करेली का भी है और ये ऊपर का छिलका है। नमक जो मैंने मिलाया था, नमक मिला हुआ ही है। और उधर मैंने अरहर का दाल चढ़ा दिया जो कि आपने देखा। तो आज तो खाना बिल्कुल सिंपल बना रही हूँ, दाल अरहर का दाल, चावल, करेली का भरमा। लेकिन मेरे, मेरा मकसद खाना शेयर करने का नहीं है। ये करेली का भरमा इतना टेस्टी बना था कि आ, मैं क्या बताऊँ आपको, आप लोग रहते हैं तो मैं आप लोगों को खिलाती। तो उस पर मैंने लगा दिया है जाली पर सारे करेले को मैंने रख दिया है और ढक्कन से ढक दिया है। और इधर एक तवे पर दो चम्मच सौंफ और एक चम्मच मेथी मैंने लिया हुआ है। तो उसको मैंने पूरा भून कर और उसको मैंने पीस दिया है। ये सौंफ और मेथी है, थोड़ा सा कश्मीरी मिर्च, थोड़ा सा धनिया पाउडर, थोड़ा सा लाल मिर्च और एक से डेढ़ चम्मच आमचूर पाउडर है। आमचूर पाउडर आप जितना दीजिएगा उतना खट्टा होगा। और जो मसाला मेरे घर का है मैंने आपको बताया है, उसमें बहुत सारे इंग्रेडिएंट्स मिले हुए हैं। तो यहाँ पर मैंने एट्टी परसेंट लगभग एट्टी से एट्टी फाइव परसेंट मैंने करेली को स्टीम कर दिया। और अब मैं एक एक करके सारे करेले को निकाल लूँगी। उधर मेरा दाल भी हो गया है। और करेले को निकालने के बाद अब मैं धीरे धीरे मसाले को भुनना शुरू करूँगी। तो यहाँ पर मैंने उसी कढ़ाई को धोकर तेल गर्म कर लिया है। अब मैं डालूँगी हींग, उसके बाद डालूँगी दो तेज़पात और लाल मिर्च और पंचफोरना। ये जो पंचफोरना है इसको मैंने थोड़ा सा अधिक मात्रा में दिया हुआ है क्योंकि मसाला में मिलेगा और इसमें सारा चीज़ है। अभी मैंने सौंफ और मेथी को उलाया है, लेकिन इसमें सारा चीज़ है लगभग। तो ये जैसे ही पकता है, हमारा तेल गर्म होता है, मैंने इसमें प्याज डाल दिया और प्याज जैसे ही हल्का ब्राउन होगा तो मैं इसमें वो हरा वाला जो छिलका है करेले का उसको मैं डाल दूँगी। और इधर मैं क्या कर रही हूँ, ये जो मैं थोड़ा सा कूट रही हूँ, ये थोड़ा सा और ज़्यादा अच्छा हो गया था। तो इसको मैंने, आप चाहें तो उसको ऐसे भी दे सकते हैं बिना कूटे हुए भी। और यहाँ पर मेरा प्याज ब्राउन हो गया है। अब मैं इसमें ये हरा वाला पहले डालूँगी और इसको भी दो तीन मिनट भूनने के बाद, क्योंकि बिच्चा एक अलग चीज़ है और ऊपर वाला परत जो है एक अलग चीज़ है, बिच्चा थोड़ा सा सॉफ्ट होता है। तो यहाँ पर मैंने इसको डाल दिया है और इसको दो तीन मिनट भुनने के बाद तब तक मैंने उस बिच्चे को जो है कूट लिया था। तो यहाँ पर मैं नमक, हल्दी दोनों डाल दूँगी इसमें और उसके बाद फिर उस बिच्चे को डाल दूँगी। जब अच्छे से वो भुना जाता है पूरा, तब फिर मैंने जो सारा मसाला आपको दिखाया, उस सारे मसाले को मैंने एक कटोरी में पानी में मैंने डाल दिया है फूलने के लिए। क्योंकि किसी भी चीज़ में अगर आप मसाला फुला कर डालते हैं तो काफ़ी टेस्टी बनता है। और आप देखते हैं मैं छोटी सी छोटी सब्ज़ी बनाऊँ या बड़ा से बड़ा चीज़ बनाऊँ, मैं फुला कर ही बनाती हूँ। यहाँ पर अब मैंने बिच्चा भी डाल दिया है और जब ये अच्छी तरह से पक जाएगा, इसको पकने में थोड़ा समय लगा था, दस मिनट तक कम आँच पर मैंने इसको भुना था पूरा और चलाती गई थी। तो यहाँ पर देखेंगे आप इस तरह से भुंजा गया है और अब मैं ये मसाला डाल दूँगी। और तेल मैंने बिल्कुल भी अधिक नहीं दिया है, ये तो आप देख ही रहे हैं। बाकी एक क्लिप मैं आपके साथ ऐड करने भूल गई। ये जो करेली जब मैंने निकाला था उसके बाद इसको टिश्यू पेपर में लपेट दिया था। बाकी जो भी तेल हो उसमें मतलब टिश्यू पेपर सोख ले, एब्जॉर्ब कर ले। तो मैं बिल्कुल कम तेल घी का प्रयोग करती हूँ, टिश्यू पेपर का मैक्सिमम प्रयोग करती हूँ। तो यहाँ पर इस तरह से मेरा मसाला जो है पूरी तरह से भुंजा गया है। और भुंजाने के बाद मैंने गैस बंद कर दिया और एक नींबू इसमें मैंने निचोड़ कर डाल दिया। इतना टेस्टी ये बना था करेली का भरवा, बहुत ज़्यादा टेस्टी। और मैं बहुत दिनों के बाद मैंने आज चावल खाया था, तो इसके साथ मैंने खाया था, मुझे बहुत ही अच्छा लगा था। और इधर मैं दाल में तड़का लगा दूँगी। और अब मैं वहाँ पर इंडक्शन पर कढ़ाई को मैंने गर्म होने के लिए डाल दिया है और यहाँ पर मैं करेली को भर रही हूँ। दो करेली को मैंने बीच से काटा था, तो वो मुझे ताम झाम वाला लगा, उसको मैं धागा बांधना होता है, नहीं तो अगर मसाला तेल में गिर जाता है तो फिर बहुत ख़राब हो जाता है, करेली जल भी जाता है। तो मैंने फिर बाकी तीन करेली को साइड से काटा हुआ था, तो ज़्यादा नहीं, बस पाँच करेली मैं भर रही हूँ। और डियर, आप लोगों में से कोई भी पहली बार इस चैनल को देख रहे हो तो सब्सक्राइब करिएगा, वीडियो पसंद आए तो लाइक करिएगा, कमेंट कर बताइएगा आपको मेरा ये करेली का भरवा खाने में कैसा लगा। और अगला ब्लॉग आपका तीज का आने वाला है, हर संडे इस चैनल पर मेकअप लुक क्रिएट होता है, आप लोगों को पता है। तो आप लोग अधिक से अधिक वीडियो को देखा करिए, अधिक से अधिक चैनल को सब्सक्राइब करिए, इस चैनल को प्यार दीजिए, क्योंकि इस चैनल पर वही दिखता वही है जो बिल्कुल सही है। आप देख रहे हैं और हर चीज़ मैं आप लोगों के साथ शेयर करती हूँ, खुद से जो मैं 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 मेहनत करती हूँ वो भी, जैसे तीज आने वाला है तो उसमें ठेकुआ पिरकिया बनाना है, ब्लाउज भी मुझे खुद से सिलना होगा, अभी तो कोरोना की स्थिति है तो मुझे लगता है मेहंदी भी खुद लगाना होगा। तो हर चीज़ देखने को इस चैनल पर मिलेगा, बिल्कुल आपको अपना सा लगेगा। तो यहाँ पर आ, मैंने ये करेली को भर दिया है और दो करेली चूँकि मैंने बीच से काटा था तो उसको मैं धागे में लपेट दूँगी और तेल मैंने यहाँ पर गर्म होने के लिए मैंने डाल दिया है। बाकी तीन करेली को मैं इसी तरह से छोड़ दूँगी।
अब यहाँ पर मैं तेल को मैंने इस तरह से मिला दिया है क्योंकि पूरी कढ़ाई में तेल नहीं मिला था और तेल गर्म हो गया है। तो यहाँ पर मैं करेले को डाल दूँगी और फ्लेम देख रहे हैं आप, बिल्कुल कम है और एक बार और भी मैं कम कर दूँगी। और इसमें करेले पकाने से क्या हो गया था कि काफ़ी जल्दी पक गया था क्योंकि मैंने ढक्कन डाला हुआ था। वहाँ पर मैंने बस एट्टी परसेंट करेले को पकाया था और ट्वेंटी परसेंट इसके लिए छोड़ दिया था तेल में पकने के लिए ताकि अच्छा लगे। और इसको इस तरह से पूरे तेल में मैंने मिला दिया था और उसको उसके बाद इस तरह मिलाने के बाद मैंने इसको ढक्कन से ढक दिया था। ढक्कन से ढकने के बाद कुछ देर के बाद, मुश्किल से तीन मिनट के बाद आप देख रहे हैं इंडक्शन में समय दिखा रहा है, तीन मिनट के बाद मैंने खोला था तो इतना ज़्यादा पक गया था मेरा करेली, वन साइड जो है मेरा करेला इस तरह से पक गया था। उसके बाद मैंने चिमटे की मदद से धीरे धीरे इसको पलटा दिया था। हालांकि इस बर्तन में चिमटे का प्रयोग नहीं करना है और मैंने बिल्कुल आराम से किया था, थोड़ा सा मैंने फास्ट किया हुआ है। और अभी बिल्कुल भी लाइट नहीं है और हवा चल रही है, जैसे लगता है कभी बारिश होगी, कभी आंधी, कभी तूफान। दो तीन दिन से क्या हुआ है, इतनी हवा चल रही है पटना में कि कहने की बात नहीं, बहुत तेज़ हवा चल रही है। तो इसको मैंने इस तरह से पलटा दिया और एक बार और मैं इसको ढक दूँगी। और उसके बाद ढकने के बाद ये पूरी तरह से पक गया था और बिल्कुल सॉफ्ट हो गया था और इतना टेस्टी बना था कि पूछिए मत। तो दोबारा जब मैं, मैंने इसको निकाला था तो मैंने खाना भी लगा दिया था। तो खाना यहाँ पर रेडी है, आप लोग भी चलिए खाने के लिए। ये दाल चावल करेली अचार नींबू और पापड़, आप लोग चलिए खाने। तो खाना पीना खाने के बाद मैंने बर्तन वर्तन धोया था, किचन का बहुत सारा काम निपटाया था। और अब मैं मिलूँगी आपसे सीधे दोपहर में। तो देखिए यहाँ पर अभी दोपहर के डेढ़ बज रहे हैं, तब तक मैंने बहुत सारा काम किया। बाबू को भी आधा घंटा मैंने पढ़ाया और अभी मेरा जो बाबू है यहीं पर बैठा हुआ है, मेरे साथ कटिंग स्टिचिंग सब करेगा। तो यहाँ पर मैंने मार्क लगा लिया है लाइनिंग में। पहले मैं लाइनिंग वाला ब्लाउज बनाती हूँ, जिनको इंटरेस्ट है उनको देखने में बहुत मज़ा आएगा और जिनको इंटरेस्ट नहीं है वो भी देखिए कि कितना परिश्रम करना पड़ता है। पहले तो होता था आप लोग में से कई लोग टेलर को देते होंगे, मेहंदी लगवा लेते होंगे, लेकिन मुझे अपने हाथ से बनाया हुआ ब्लाउज़ पहनने में ही संतुष्टि मिलती है। हाँ, मेहंदी मैं कभी-कभी लगवा लेती थी, लेकिन इस बार तो मेहंदी भी लगता है, खुद ही लगाना होगा। और हवा देखिए कितनी तेज़ चल रही है। मैं ये गेस्ट रूम में काट रही हूँ तो बालकनी का गेट खुला है तो हवा बहुत तेज़ आ रही है। तो यहाँ पर मैं सबसे पहले लाइनिंग काट लूँगी। लाइनिंग में मैंने मार्क कर दिया और लाइनिंग वाला ब्लाउज इसी तरह बनाया जाता है। लाइनिंग को काटिए, उसके बाद ये जो इसमें लगा हुआ रहता है कुछ पाइपिंग टाइप का, अच्छा लगता है क्योंकि साड़ी में जो वर्क है थोड़ा ग्रीन पर है तो इसको मैंने हटा दिया क्योंकि इसको बाद में ही लगाना होगा, बाजू में मैं लगाऊंगी और थ्री क्वार्टर बाजू बनाऊंगी। तो ये तो मैं पूरे डिटेल में आपको नहीं दिखा रही हूँ।
तो लेकिन पूरा बना हुआ ब्लाउज मैं अभी दिखाऊँगी। तो यहाँ पर मैंने इस कपड़े पर लाइनिंग को रख दिया और पिन कर लूँगी, क्योंकि एक तो हवा चल रही है और दूसरा क्या है कि इस तरह करने से बिल्कुल इजी होता है। मैं वीडियो शूट कर रही हूँ तो मैं नहीं बार बार घूम सकती हूँ, तो मैं पिन करके कपड़े को ही घुमा देती हूँ। इस तरह से मैंने बैक पार्ट काट लिया और नेक को अभी नहीं काटना है मुझे। और इस तरह फिर मैंने फ्रंट काट लिया और दोनों को जोड़ने के बाद फिर मैं नेक की कटिंग करूँगी। और ये देखिए मेरा बेटा भी यहाँ पर लगा हुआ है, ये भी अपना स्टिचिंग कर रहा है, ये भी अपना कटिंग कर रहा है। तो यहाँ पर इस तरह अब जो कपड़ा बचा है उसका मैं बाजू माप लेती हूँ। थ्री क्वार्टर मुझे बाजू बनाना है तो यहाँ पर मैं माप लूँगी। और मैं उसी दिन, जिस दिन मैं, यानी कि ये बुधवार का ही दिन है जिस दिन मैंने करेली बनाया था, क्योंकि आपको मेरे ड्रेस से भी पता लग जाएगा, क्योंकि मैं ऐसा नहीं करती हूँ कि कुछ क्लिप आज का कुछ कल का। अगर मैं एक दिन बाद का जोड़ूँगी तो वो भी मैं आपको ज़रूर बताऊँगी, लेकिन मैं एक दिन का आपको ये मेहनत दिखा रही हूँ। और इसमें काफ़ी समय लगा था डियर, तीन से चार घंटा मुझे लग गए थे, क्योंकि बीच बीच में उठ के बाबू का भी केयर करना होता था। तो यहाँ पर मैंने इससे बाजू लगा लिया और अब यहाँ आप देखेंगे मैंने यहाँ पर लाइनिंग और मेन फैब्रिक में जोड़ लिया है और पिन की मदद से जोड़ लिया है ताकि मुझे सिलाई करने में बिल्कुल समय ना लगे। और इस तरह मैं राउंड में भी नेक में सिलाई कर लूँगी और ये मेरा सीधा सा साइड है। तो ये सब ट्रिक जो है काम को बिल्कुल सस्ता बना देता है बहुत ईजी तरीके से। पता नहीं भगवान मुझे यहाँ कहाँ से ये सब बुद्धि दिए हैं। और ये देखेंगे मैंने कंप्लीट कर लिया, अभी मैंने हुक काज नहीं लगाया है, आई काज कहते हैं उसको, आई बटन। तो मैंने वहाँ पर पिनअप किया हुआ है और ये फ्रंट का है, बेल्ट वाला मैंने ब्लाउज बनाया था और ये बैक का है। अब मैं इसको जोड़ लूँगी और जोड़ने के बाद फिर मैं आपको दिखाती हूँ। बिल्कुल बिल्कुल फिटिंग में ब्लाउज आ गया था एक ही बार में। भगवान भी मेहनत करने वाले को देखते हैं कि ये इतना मेहनत कर रही है तो कुछ गलत वलत ना हो, ना नहीं तो जिस तरह मैं बच्चे को रख के कर रही हूँ तो कभी-कभी ऐसा होता है इधर का पार्ट इधर जुड़ जाता है। जो भी अनइवन था मैंने उसको बराबर कर लिया और मैं इस तरह से पहले सीधे साइड में सिलाई चलाऊँगी, उसके बाद उल्टे साइड में फाइनली मैं आपको ब्लाउज़ दिखाऊँगी। तो आज मैंने इतना मेहनत किया है डियर, मुझे आता है कि आप लोगों को मेरा ये ब्लॉग पसंद आया होगा। आप लोग ज़रूर लाइक करेंगे, कमेंट कर भी बताएंगे कि कैसा लगा आपको मेरा ये प्रयास। और इसके बाद मैं किचन गई थी, बर्तन तो धोया हुआ था लेकिन किचन गई थी, मैंने कुछ नाश्ता किया था और साढ़े चार के आसपास ये मेरा हो गया था। तो फिर मैंने पवित्र रिश्ता देखा और इसमें जो काज और हुक होता है उसको मैंने सुबह किया था और ये मैं फाइनल मेजरमेंट लेकर मैं यहाँ माप रही हूँ और फाइनल ये स्टिच है मेरा। तो उसके बाद फिर मैंने रात का खाना भी बनाया था, तो इतना क्लिप मैं आपके साथ शेयर नहीं कर पाई क्योंकि खाना नहीं बनाएंगे तो खाएंगे क्या। और इस तरह से मेरा ये फाइनल हो गया फ्रंट का और बैक का। अभी मैंने इस पर आयरन नहीं किया है, आयरन करने के बाद इसको बैठाना होता है। और यहाँ पर मैं आपको आ, मेजर करके दिखाऊंगी कि ये मेरा फाइनल एक बार में आ गया। और जो इंटरेस्टेड हैं इसमें वो तो देख ही रहे होंगे कि ये जो बेल्ट वाला ब्लाउज है तो बेल्ट के पास से कमर नापा जाता है, लेंथ भी मेरा बिल्कुल सही है और बैक देखेंगे बैक भी मेरा बिल्कुल सही है। अब मैं आपको इसमें बाजू लगा कर दिखाती हूँ और ये देखेंगे कंप्लीट इसका लुक ब्लाउज का ये जो नीचे आप देख रहे हैं ना, ये पहनने के बाद आपको फिट आ जाएगा। और अभी मैंने इसमें आयरन नहीं किया है और बिल्कुल ही फिटिंग आया था ये ब्लाउज। ये तो मैं पहन के आपको तीज के ब्लॉग में दिखाऊंगी। तो डियर, आज के ब्लॉग में बस इतना ही। ब्लॉग ऐसे ही भी बड़ा हो गया है। तो मिलती हूँ मैं आपसे अपने अगले एक अच्छे से ब्लॉग को लेकर। बने रहिए इस चैनल के साथ। playlist में आपको हर तरह के वीडियो मिल जाएंगे, एक बार चेक करिएगा। Bye bye guys, love you all.